शिक्षकों द्वारा किए गए श्रेष्ठ कार्यों का मूल्यांकन कर उन्हें सम्मानित करने का दिन है शिक्षक दिवस। छात्र छात्राओं के प्रति और अधिक उत्साह, उमंग से अध्यापन, शिक्षण और जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में संघर्ष के लिए उनके अंदर छिपी शक्तियों को जागृत करने का संकल्प दिवस है अध्यापक दिवस। ये दिवस समाज और राष्ट्र में शिक्षक के गर्व और गौरव को पहचान कराता है। इस दिन विभिन्न राज्यों से शिक्षण के प्रति समर्पित अति विशिष्ट शिक्षकों को पुरस्कृत कर सम्मानित किया जाता है। शिक्षक को राष्ट्र का निर्माता और उसकी संस्कृति का संरक्षक माना जाता है। वे शिक्षा द्वारा छात्र छात्राओं को सुसंस्कृतवान बनाकर उनके अज्ञान रूपी अंधकार को दूर कर देश को श्रेष्ठ नागरिक प्रदान करने में अहम दायित्व निर्वहन करते हैं। वे केवल बच्चों को न केवल साक्षर बनाते हैं, बल्कि अपने उपदेश के माध्यम से उनके ज्ञान का तीसरा नेत्र भी खोलते हैं, जिससे उनमें भला बुरा, हित अहित सोचने की शक्ति उत्पन्न होती है और वे राष्ट्र की समग्र विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के लिए सक्षम बनते हैं। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का अध्यापन कार्य महाविद्यालय तथा विश्वविद्यालय से संबद्ध रहा। बावजूद इसके उन्होंने अपने जन्म दिवस को शिक्षक दिवस के रूप में मनाए जाने का संकल्प किया। इसका कारण स्पष्ट है कि वे भली भांति जानते थे कि माध्यमिक शिक्षण संस्थानों में छात्र छात्राओं में जो संस्कार अंकुरित होते हैं, वे ही आगे चलकर महाविद्यालय और विश्वविद्यालय में पल्लवित होते हैं। तमिलनाडु के तिरुतनी नामक गांव में 5 सितंबर 1888 को जन्मे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन प्रकांड विद्वान, दार्शनिक, शिक्षा शास्त्री, संस्कृतज्ञ और राजनीतिज्ञ थे। वे सन उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक भारत के राष्ट्रपति भी रहे। इस पद पर आने के पूर्व वे शिक्षा जगत से ही संबद्ध थे। मद्रास में प्रेसिडेंसी कॉलेज में वे दर्शन शास्त्र के सहायक प्राध्यापक प्राध्यापक रहे। सन 1936 से सन उन्नीस सौ उनचालीस तक वे ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय में पूर्वी देशों के धर्म और दर्शन के स्पॉल्डिंग प्रोफेसर पद पर रहे। उन्होंने अपने लेखों और भाषणों के माध्यम से विश्व को भारतीय दर्शन शास्त्र से परिचित कराया। वे वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस से 1948 तक काशी हिंदू विश्वविद्यालय के उपकुलपति पद पर आसीन हुए। वे उन्नीस सौ उनपचास से उन्नीस सौ बावन तक रूस की राजधानी मास्को में भारत के राजदूत रहे।
इस दौरान भारत रूस मैत्री बढ़ाने में उनका भारी योगदान रहा। उनके उल्लेखनीय कार्यों के लिए भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने उन्हें देश का सर्वोच्च अलंकरण भारत रत्न प्रदान किया। राष्ट्रपति बनने के बाद जब उनके प्रशंसकों ने उनका जन्म दिवस राज सार्वजनिक रूप से मनाना चाहा तो उन्होंने जीवन पर्यंत स्वयं शिक्षक रहने के नाते उन्होंने अपने जन्म दिवस 5 सितंबर को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाना स्वीकार किया। तभी से प्रतिवर्ष ये दिन शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाता है। मालविकाग्निमित्रम नाटक में महाकवि कालिदास ने कहा है, लब्धास्पदोस्मीति विवादभिरोस्तितिक्षमाणस्य परेण निंदाम यस्यागमः केवल जीविकायाम तम ज्ञान पुण्यम वाणिज्यम वदान्ति। अर्थात जो अध्यापक नौकरी पा लेने पर पढ़ाने से भागता है, दूसरों की उंगली उठाने पर चुप रह जाता है और केवल पेट पालने के लिए विद्या पढ़ाता है, ऐसा व्यक्ति पंडित व शिक्षक नहीं वरन ज्ञान बेचने वाला बनिया कहलाता है। लेकिन दुखद पहलू है कि आज ऐसे लोगों की संख्या सबसे ज्यादा नजर आती है। स्वतंत्रता के पश्चात जिस तीव्र गति से विद्यालयों की संख्या बढ़ी, उस अनुपात में शिक्षा का स्तर ऊंचा होने के बजाय नीचे गिरना गंभीर चिंता का विषय है। आज शासकीय और शासकीय अनुदान प्राप्त विद्यालयों में अध्यापन और अनुशासन का बुरा हाल जब तक जग जाहिर होना आम बात है। बावजूद इसके जब कोई शिक्षक या प्राचार्य राजनीतिक दांव पेच के माध्यम से सम्मानित होता है तो एक निराशाजनक स्थिति निर्मित करता है। जिस प्रकार दाल चावल में कंकर देखकर उसे अनुपयोगी ना मानकर उसमें से कंकर चुनकर उन्हें बाहर कर उसका सदुपयोग किया जाता है, उसी प्रकार यदि शासन प्रशासन बच्चों की शिक्षा दीक्षा के प्रति समर्पित अध्यापकों को ही सम्मानित करें तो शिक्षक दिवस और भी गौरवान्वित होकर सार्थकता को प्राप्त होगा। धन्यवाद।